नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। दोस्तों हो जाइए सावधान, बागेश्वर धाम सरकार ने आपका पर्चा निकाल दिया है जिसमें तीन औरतों के नाम आए हैं और दो आदमियों के नाम आए हैं। इनसे अभी के अभी रिश्ता तोड़ देना, क्योंकि साल 2024 में यह लोग आपको पूरी तरह से बर्बाद करने वाले हैं। आपको कदम कदम पर धोखा देंगे ये पांच लोग। इन पांच लोगों के नाम बाबा जी के पर्चे में आ चुके हैं, जो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। ये पांच लोग आपके सबसे बड़े दुश्मन हैं। आपकी जिंदगी में जितने भी दुख आएंगे, जितने भी तकलीफ आप होगे, उनके पीछे यही पांच लोग होंगे। कई सालों से हाथ धोकर आपके पीछे पड़ डरे हुए हैं। दोस्तों, ये साल आपकी जिंदगी का सबसे बढ़िया और शानदार साल होगा, ये मैं गारंटी देता हूं। लेकिन आपको इन पांच लोगों से सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि ये पांच लोग दोस्त तो आपके आसपास ही रहते हैं और जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं। इन पांच लोगों ने आपको बहुत परेशान किया है पिछले समय में, लेकिन दोस्तों आप बहुत भोले हो, आप समझ नहीं पाते इनके माया जाल को। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं पूरे दावे के साथ एक एक जानकारी आपको दूंगा, जिससे आपको इनकी सच्चाई भी पता चल जाएगी और मैं आपको बताऊंगा कि ये 2024 में आपके साथ क्या-क्या करने वाले हैं, के साथ धोखा आपको देंगे। आज की इस वीडियो में सभी जानकारी 100% सटीक देने वाला हूं। दोस्तों 2023 आपकी जिंदगी में कैसा भी गया हो, लेकिन अब समय आया है 2024 का। इस साल आपकी जिंदगी में कई बड़े बड़े बदलाव होंगे। दोस्तों कुछ अच्छे भी होंगे तो कुछ बुरे भी होंगे, लेकिन अगर इन लोगों से सावधान नहीं रहे तो हर एक समय आपको दुख भोगना पड़ेगा। देखिए, आपके परिवार की बात करें तो दोस्तों परिवार में खुशियां ही खुशियां होगी, लेकिन यह व्यक्ति आपके परिवार की खुशियों के पीछे पड़े हुए हैं। पिछले कई समय से ये लोग आपके परिवार में फूट डलवा देते हैं। आपके परिवार के व्यक्ति भी इन लोगों से बहुत प्रेम करते हैं। इन लोगों की माया जाल में यह सभी लोग फंसे हुए हैं, आपके परिवार के लोग और आप भी। दोस्तों इनको अपना मानते हैं, क्योंकि इनके चेहरे बहुत ही भोले हैं, आपसे बहुत ही मीठा मीठा बोलते हैं। इन लोगों ने आपका दिल जीत रखा है। दोस्तों जिस कारण से आप इन लोगों पर थोड़ा सा भी शक नहीं कर सकते, और ये लोग दोस्तों मीठा मीठा बोलकर कई सालों से आपको धीरे धीरे बर्बाद किए जा रहे हैं। दोस्तों और दोस्तों इस 2024 साल में इन लोगों से आपको बहुत बड़ा खतरा बन रहा है, क्योंकि इन लोगों के कारण आपके परिवार की खुशियां तो चलो ठीक है, कई लोगों की जान भी जा सकती है। अक्सर दोस्तों देखने में आता है कि हमारे अपने ही हमारी बर्बादी में शामिल होते हैं। दोस्तों और आपकी राशि पर तो यह खतरा शुरू से ही मंडरा रहा है। आपकी कुंडली में ही साफ-साफ अक्षरों में लिखा हुआ है कि आपको इन लोगों से हमेशा बचकर रहना है, आपको अपनों से भी बचकर रहना है, और आपको सबसे बड़ा धोखा आपके अपने ही रहेंगे। यह बात हमने आपको पहले भी बताई है, लेकिन दोस्तों अब नया साल आया है और नए दुश्मनों से आपको निपटना है।
कब किस समय आपको बड़ा धोखा मिलेगा। मैं आज आपको इस वीडियो में सभी जानकारी दूंगा। दोस्तों, फरवरी का महीना है, आपको सबसे ज्यादा बच बच कर रहना पड़ेगा। आपके भविष्य फल यानी कि इस साल के राशिफल में दोस्तों साफ साफ आया है, क्योंकि शनि और राहु की युति बनी हुई है और इस समय यानी कि इस महीने के अंदर आपके दुश्मन बहुत सक्रिय रहेंगे। इसलिए फरवरी के महीने में आपको किसी पर भी भरोसा नहीं करना है। आपको अपने दुश्मनों से बचकर रहना पड़ेगा। आप ये सोचते होंगे कि मेरा कोई दुश्मन नहीं है, मुझे किसी से कोई खतरा नहीं है, मैं तो गरीब हूं या मेरे पास तो इतना पैसा नहीं है, फिर लोग बाग मुझसे दुश्मनी क्यों करेंगे, लोग मुझसे क्या लेना चाहते हैं। देखिए, अक्सर जिंदगी में हमारे साथ कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती है जिनको हम याद तक नहीं रखते, लेकिन जो सामने वाला इंसान होता है, जो हमारा दुश्मन होता है, वह सब कुछ याद रखता है। देखिए, आप कहीं पर दो लोग बैठे हो, दो लोग बैठे हो, आपने कोई बात करी, आपके मुंह से कोई बात निकली जो सामने वाले को बुरा लग गई, लेकिन सामने वाले ने उस बात को आपको नहीं बोला, लेकिन उसके दिल में तो वह बात चुभ गई, तो वह अंदर ही अंदर आपका दुश्मन बन जाता है। आप तो उस बात को भूल गए, लेकिन सामने वाला उस बात को हमेशा याद रखता है और उसी बात के चलते वह आपसे दुश्मनी निभाता है। दोस्तों, तो दोस्तों आपको हमेशा ऐसे लोगों से बचकर रहना चाहिए। और ये जो फरवरी का माह है दोस्तों, आपकी जिंदगी में आपको दुश्मनों से बचकर रहना है। साथ ही जनवरी माह के अंतिम कुछ दिन भी आपको संभल कर रहने की सलाह देंगे। जनवरी माह के दिनों में आपको बाहरी लोगों से बचकर रहना है, यानी कि दोस्तों जो अनजान व्यक्ति होते हैं उनसे आपको बचकर रहना है। आप कहीं भी बाहर जा रहे हो, मार्केट जा रहे हो, कहीं घूमने फिरने जा रहे हो, जहां काम करते हो वहां पर हो, वहां पर भी लोगों से बचकर रहिएगा। आपकी किसी से अनबन हो सकती है, किसी से दुश्मनी हो सकती है, किसी छोटी सी बात को लेकर आपका बाहर विवाद हो सकता है और यह विवाद बहुत बड़ा हो सकता है। बात हाथापाई तक भी आ सकती है और कोर्ट कचहरी तक भी आ सकती है। दोस्तों, इसलिए बचकर रहना। जनवरी माह के अंतिम दिनों में फूंक फूंक कर कदम रखना। अगर आपसे कोई लड़ाई करना चाहे तो आप हाथ जोड़ लेना और अपने कदम पीछे कर लेना, क्योंकि अगर आप लोगों ने अपने कदम पीछे नहीं करें और आप भी गुस्से में आ गए और सामने वाले से आप भी लड़ाई करने लगे, तो यह लड़ाई दोस्तों बड़ा विवाद का रूप लेगी और आपको कोर्ट कचहरी के भी चक्कर काटने पड़ सकते हैं और बड़ी हाथापाई भी हो सकती है। बड़ी दुश्मनी, बड़ी रंजिशों में यह समय चला जाएगा। तो आपसे निवेदन है कि जनवरी माह के जो अंतिम दिन है उसमें आप लोगों को किसी से भी नहीं उलझना है। दोस्तों दोस्तों हाथ जोड़ लीजिए और पीछे हो जाइए, क्योंकि अगर आप लोगों ने अपने कदम पीछे नहीं करें और आप भी गुस्से में आ गए और सामने वाले से आप भी लड़ाई करने लगे, तो यह लड़ाई दोस्तों बड़ा विवाद का रूप लेगी और आपको कोर्ट कचहरी के भी चक्कर काटने पड़ सकते हैं और बड़ी हाथापाई भी हो सकती है।
बड़ी दुश्मनी, बड़ी रंजिशों में यह समय चला जाएगा। तो आपसे निवेदन है कि जनवरी माह के जो अंतिम दिन है उसमें आप लोगों को किसी से भी नहीं उलझना है। दोस्तों दोस्तों हाथ जोड़ लीजिए और पीछे हो जाइए, इसमें ही आपकी भलाई है। कई बार दोस्तों हमारे अहम पर जब बात आ जाती है, हमारे सम्मान पर अगर बात आ जाती है तो हम गुस्सा करने लगते हैं और सामने वाले व्यक्ति से उलझने लगते हैं, लड़ाई करने लगते हैं। कोई हमें गाली दे देता है तो हम भी उसे गाली दे देते हैं, उसको मारने पर उतारू हो जाते हैं। लेकिन इन समय के अंदर आपको यह गलती नहीं करना है। कोई अगर आपको गाली भी दे तो आपको सुन लेना है और पीछे हट जाना है। आप उस काल के समय से बच जाओगे, आप उस बुरे समय को टाल दोगे, क्योंकि अगर काल टल गया तो बहुत बढ़िया, लेकिन अगर काल नहीं टला और अगर आप उस काल के चक्रव्यूह में फंस गए तो फिर वह काल आपकी पूरी जिंदगी को उजाड़ कर रख देगा। तो समझदार व्यक्ति को समझाने की जरूरत नहीं है, वह हमारे थोड़ी सी बातों से ही समझ गया होगा। अब बात करें फरवरी माह में, दोस्तों आपको अपनों से बचकर रहना है, यानी कि जो छुपे हुए गद्दार होते हैं, जो बिल में छुपे हुए साफ होते हैं, उनसे बचकर रहना है। कहने का तात्पर्य है जो आपको मुंह पर तो भाई भाई कहते हैं, जिनसे आपके रिश्ते जुड़े हुए हैं, जो आपके रिश्तेदार हो गए, पड़ोसी हो गए या कहने मात्र के दोस्त हो गए, इन लोगों से बचकर रहना है। जिस पर भी आपको थोड़ा सा शक भी हो उससे आपको दूरी बना लेनी है, क्योंकि यह छुपे हुए दुश्मन आपको बड़ा धोखा दे सकते हैं। दोस्तों आपके साथ धोखाधड़ी भी कर सकते हैं, इसलिए उन छुपे हुए लोगों से बचकर रहिएगा। कई बार आप अपनी खुशी को, कई बार आप अपनी सफलता का बहुत ढिंढोरा पीटते हैं दोस्तों, लेकिन अब आपको यह काम नहीं करना है। इस पूरे साल छुप छुप कर छुप छुप कर आपको अपनी जिंदगी बितानी है। छुप छुप कर आपको अपनी सफलता का जश्न मनाना है। लोगों को मत बताइए कि मैंने अपनी जिंदगी में यह मुकाम हासिल कर लिया, इतने पैसे कमा लिए। लोगों को मत बताइए, कमाइए, लेकिन अंडरग्राउंड होकर थोड़ी सी प्राइवेट जिंदगी जिए। लोगों को बताओगे तो उससे क्या होगा, आपका क्या वर्चस्व बढ़ जाएगा? जी बिल्कुल नहीं। देखिए, लोग नहीं चाहते कि आप आगे बढ़ो, लोग नहीं चाहते कि आप जिंदगी में तरक्की करो, तो फिर आप उन्हें क्यों बताते हैं? बता बताकर उनको क्यों जलाते हैं? दोस्तों, आप सोचते हैं कि मैं बताऊंगा तो इससे मेरा मान बढ़ेगा, मेरा सम्मान बढ़ेगा, लेकिन ये आप लोग नहीं जानते कि आपकी तरक्की को देखकर कई लोग जलते हैं और वह लोग इस जलन की भावना से आपके ऊपर टोने टोटके भी करवा देते हैं। उनकी काली नजर भी आपकी सफलता पर पड़ जाती है और जब आपकी सफलता पर काली नजरें पड़ी, तब से आपकी सफलता असफलता का रूप ले लेती है। आती हुई खुशी दोस्तों दुख में बदल जाती है, परेशानियां आ जाती हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा, अपनी खुशियों का बखान मत करिएगा।
यहां तक कि हमारे परिवार में ही कुछ लोग होते हैं जो यह नहीं चाहते कि हम उनसे आगे बढ़ें, उनसे ज्यादा तरक्की करें। तो क्यों आप लोग सबको बताते हैं? दोस्तों, छुप छुप कर काम करिए, क्योंकि दोस्तों आप अगर अपने सफलता का ढिंढोरा पीट दोगे तो नजरें लगना तो स्वाभाविक सी बात है। इस पूरे साल छुप छुप कर काम करिए, इस पूरे साल किसी को मत बताइए कि आप क्या कर रही हैं। जब नया साल आए तो दोस्तों आपकी जो सफलता है उसकी गूंज पूरे शहर में पड़नी चाहिए। दोस्तों, इसकी गूंज इतनी होनी चाहिए कि कोई आपके ऊपर नजर भी लगाए तो उसका असर ना पड़े। साल के अंत में लोगों को बता दीजिए कि हाँ, मैंने देखो पूरे साल मैंने कुछ नहीं किया, साल मैंने मेहनत की छुप छुप कर, लेकिन आज देखो पूरे साल में मैंने कितना कुछ हासिल कर लिया। तो दोस्तों, छुप छुप कर रही आपकी क्या आदत है? आप थोड़ा सा कमाते हो, ढिंढोरा पीट देते हो। ऐसा नहीं करना है, पूरी बाजी जीत लो, उसके बाद ढिंढोरा पीटा। हम ये नहीं कहते कि आप ढिंढोरा पीटो ही मत, पीटिए, लेकिन जब पूरी सफलता हासिल हो जाए, आप सब कुछ हासिल कर लें, तब आप लोगों को बताइए। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा हासिल करा और ढोल पिटने लग गए। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि जब थोड़ा सा हासिल करते ढोल पिटने लग जाते हो तब भी लोगों की नजरें लग जाती तो आगे बढ़ ही नहीं पाते हो। तब अगर आप पूरी सफलता हासिल कर लोगे तब कुछ नहीं कर पाएंगे लोग, बस केवल जल जल कर राख हो जाएंगे, क्योंकि वो पेडज आपका बाल तक बांका नहीं कर पाएंगे। अब आप पूछेंगे कि यह तीन पांच लोग कौन हैं? तो देखिए दोस्तों, फरवरी के माह में भी आपको बचकर रहना है। उसके बाद दोस्तों मार्च में भी खतरा बना हुआ है दुश्मनों से। उसके बाद दोस्तों अप्रैल छोड़कर, मई छोड़कर, जून छोड़कर, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इन चार महीनों में भी आपको बहुत खतरा है अपने दुश्मनों से। उसके बाद अंतिम नवंबर और दिसंबर, इन दो महीनों में भी आपको बचकर रहना है। पूरा साल दुश्मनों से बचकर रहना है, बस कुछ कुछ महीनों को छोड़कर, क्योंकि इस महीने का जो राशिफल सामने आया है उसमें आपको खासकर अपने दुश्मनों से बचकर रहना है और उसमें तीन औरतें शामिल हैं। दोस्तों, वह तीनों उड़ते आपके आस पड़ोस की भी हो सकती है, आपके रिश्तेदार में भी कोई हो सकती है, दोस्तों आपके परिवार के भी कोई व्यक्ति हो सकती है, आप जहां काम करते हैं वहां भी हो सकती है। तो दोस्तों कहते हैं कि औरतें दोस्तों अक्सर बहुत ही अंदर से अपने दोस्त दुश्मनी निभाती है, किसी को बोलकर नहीं निभाती है, लेकिन छुप छुप कर दुश्मनी निभाने में औरतें बहुत नंबर वन पर आती है। दोस्तों बहुत माहिर होती है दुश्मनी निभाने में, इसलिए किसी भी औरत से दुश्मनी करो तो सोच समझ कर करो। किसी भी औरत से दोस्तों रंजिश मत पालिए। कोई औरत अगर आपसे उलझे तो हाथ जोड़ लीजिए। किसी के प्यार में भी पड़ो तो सोच समझ कर पढ़ो। किसी से दुश्मनी भी करो तो सोच समझ कर करो।
दोस्तों, क्योंकि आज का युग बहुत ही खतरनाक युग है। दोस्तों, और दो आदमियों से भी आपको बचकर रहना है। वह आपका कोई मित्र भी हो सकता है, आपका कोई पड़ोसी या आपका कोई रिश्तेदार भी हो सकता है। जहां काम करते हैं वहां भी हो सकता है। अब आप बोलोगे कि इनकी राशि क्या है, राशि तो बता दीजिए गुरुजी। तो देखिए, हमने अक्सर आपको कहा है कि आपकी ही राशि के लोग आपके लिए मुसीबतें खड़ी करते हैं, यानी कि आपकी जो राशि है उसी राशि के जो अन्य व्यक्ति है उनसे बचकर रहिए, क्योंकि आपके लिए आपकी ही राशि जहर है। दोस्तों, बस उनसे बचकर रहिए। जरूरी नहीं कि आपके घर में ही आपकी राशि के कुछ लोग हों तो उनसे बचकर रहना है। देखिए, इनके जीवन में भी कुछ ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि यह न चाहते हुए भी आपको धोखा देने में, आपसे रंजिशें करने में मजबूर हो जाते हैं। देखिए, एक परिवार था हम। दोस्तों, अभी हाल ही में कुछ महीनों पुरानी एक बात बता रहे हैं। हमारे वीडियो देखने वाले एक व्यक्ति ने कमेंट में बताया कि गुरुजी, मेरी ही राशि है, मेरे परिवार में दो व्यक्ति हैं और एक तो मेरा भाई है और एक मेरी चचेरी बहन है। हमारा बहुत प्यार भरा रिश्ता था, लेकिन कुछ महीनों पहले ही उनके जीवन में जमीन जायदाद को लेकर बहुत विवाद हुए और वह लोग मरने मारने तक उतावले हो गए। जरा से जमीन के टुकड़े को लेकर तो देखिए, समय कुछ भी करवा देता है, परिस्थितियां कुछ भी करवा देती हैं, इसलिए आपको भी बचकर रहना चाहिए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सगा भाई सगा भाई का नहीं हो पाता अक्सर जिंदगी में, क्योंकि जमीन जायदाद का जो विवाद होता है, प्रॉपर्टी का जो विवाद होता है, हिस्सों का जो विवाद होता है, अक्सर दोस्तों सबको अलग करवा देता है, परिवार की नींव भी हिला देता है। तो समझदार व्यक्ति वही है जो इन चीजों को पहले से ही सुलझा कर चले। इसीलिए ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप बहुत भोले इंसान हैं, आपका हर समय फायदा जमाना उठा रहा है, आपके अपने भी उठा रहे हैं। दोस्तों, आप तो इतने भोले हैं दोस्तों कि कोई अनजान भी अगर आप आकर दोस्तों कुछ कह दे, दो आंख खोल, थोड़े से आंसू ला दे तो आप उसकी बातों में आ जाते हैं। दोस्तों, आप उसकी मदद करने लग जाते हैं। तो दोस्तों देखिए, यह जमाना बहुत जालिम है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस जमाने में दोस्तों हर कोई दयालु नहीं होता, हर कोई अपना घर भरना चाहता है, अपनी जेब भरना चाहता है और अपनी जेब भरने के लिए वह जितना गिर सकता है गिरता है। आदमी, क्योंकि वह भी एक मजबूर होता है, वह भी मजबूर होता है, वह भी अपना अपने परिवार का पेट भरना चाहता है, तो इंसान से पैसा सब कुछ करवाता है। दोस्तों, इसलिए ध्यान रखिए कि यह जो मायाजाल से भरी हुई दुनिया है, इसमें अगर आपको अपना वर्चस्व बढ़ाना है तो दोस्तों थोड़े से चतुर चालाक बन जाइए। चतुर चालाक नहीं बने तो लोग लूट खाते हैं। देखिए, अगर आप कहीं मंदिर पर जाते हैं या कहीं घूमने फिरने वाली जगह जाते हैं, कहीं स्टेशन पर देख लीजिए या कहीं दोस्तों आप मंदिर में देख लीजिए, अक्सर आपको कुछ ऐसे व्यक्ति मिलेंगे जो पैसा मांगते हैं, जो कहते हैं कि तेरा सुखी संसार रहेगा, मुझे आर एस टेन दे दे, आर एस फिफ्टी दे दे। कुछ लोग इतने गिर जाते हैं कि वह अपने बच्चों को दोस्तों जख्मी कर देते हैं और फिर लोगों से पैसा मांगते हैं कि मेरा बच्चा जख्मी है, इसके इलाज के लिए पैसा दे दीजिए। लोग इतने गिर गए हैं। दोस्तों, ये बहुत बड़ी मायाजाल वाली दुनिया है, इसमें आपको संभल कर रहना पड़ेगा, क्योंकि लोग आपको आपके दिल को छुएंगे, आपको इतना इमोशनल करेंगे कि आप उनकी बातों में आ जाएं, लेकिन आपको टस से मस नहीं होना है, कठोर बनना है। दोस्तों, कई लोग आपको कहेंगे कि मैं कई दिनों से भूखा हूं, कई दिनों से तो मैं प्यासा हूं, मुझे पैसा दे दीजिए, मैं रोटी खाऊंगा। लेकिन वह रोटी नहीं खाते हैं। देखिए, ये लोग रोटी नहीं खाते हैं, ये लोग वह पैसा लेकर नशा करते हैं। तो दोस्तों, बहुत बड़ी दुनिया है और इस दुनिया में कई रंगों के लोग हैं। दोस्तों, तो आप इन लोगों को मासूम मत समझिए, आप थोड़ा सा चतुर चालाक बन जाइए। आपके अपने भी आपको लूट खाते हैं। दोस्तों, खास करके आपकी राशि के लोगों को आपके अपने ही लूट खाते हैं, आपकी जमीनों को भी आपके अपने ही लूट खाते हैं। तो बाद में आप देखते रह जाते हैं, क्योंकि आप तो बहुत मायूस हैं, आप तो बहुत मासूम हैं, आप तो बहुत ही दोस्तों नरम दिल के हैं। आपका भाई आपसे दोस्तों ऐसी बातें करेगा जिससे आपका दिल नरम हो जाएगा और फिर आप अपनी जमीन भी उस भाई को दे देते हैं, क्योंकि आप तो बहुत ही मासूम हैं, आप तो बहुत ही नरम दिल के हैं। तो देखिए दोस्तों, आज हमने आपको अच्छे से समझाया है, इस पूरे साल आपको अपने दुश्मनों से बचकर रहना है। दुश्मनों की राशि के नाम भी बताए हैं दोस्तों। तो आशा है आपको यह वीडियो समझाई गई होगी, आपको आज की इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा, पहचानने को, सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक करिए और एक बात का ध्यान रखिए कि स्वार्थ से भरी हुई इस दुनिया में कोई किसी के लिए नहीं रुकता है। आप लोगों के दोस्त तो तब तक अपने हो, आप लोगों के तब तक अपने हो जब तक आप उनके काम की हो। जब आप उनके काम के नहीं रहे तब आप कौन और वो कौन। आपको सावधान रहना होगा। आगे वीडियो में हम कुछ खास सावधानियां आपको बताने वाले हैं और अंत में मिलेंगे आपको दो बड़े जरूरी उपाय। तो थोड़ा सा समय निकालकर अगर आप वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो फायदा आपका बहुत ज्यादा होने वाला है। सबसे पहली सावधानी हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, जब भी आप रास्ते पर चल रहे हैं तो हो सकता है गिरकर चोट लगने की आशंका है, क्योंकि कुछ नकारात्मक ग्रह है जो परेशान कर सकते हैं, तो वहां आपको थोड़ा सावधान रहना है, उनके शिकंजे में नहीं आना है, थोड़ा देख करके चलना है। खास तौर पर फिसलन वाली जगह पर, खास तौर पर चढ़ाव पर, सीढ़ियों पर आपको संभल कर चढ़ना, संभल कर उतरना है। अब दोस्तों, व्यापारियों के लिए खास सावधानी यही रहेगी कि कोई नया इंसान आएगा और आपको सलाह देकर जाएगा, नया व्यक्ति।
जिसे आप ज्यादा नहीं जानते, एक दो बार आपने देखा होगा, वह आपके पास आएगा और आपको आपके बिजनेस के लिए सलाह देकर जाएगा। अब मन ही मन आपको भी सलाह लगेगी तो बहुत अच्छी, और आपका मन होगा उस पर काम करने का। लेकिन वास्तविकता में वो था एक नया इंसान और आपको ज्यादा कुछ वह जानता भी नहीं है, ना आप उसे जानते हो, फिर भी वह आपको सलाह दे रहा है। तो क्या इसके पीछे उसका कोई निजी स्वार्थ है? बहुत ढंग से सोच विचार कर लेना है, क्योंकि लोग इसी तरह अपना उल्लू सीधा करते हैं, अपने दुश्मनों को राहों से हटाते हैं और आप बड़े मासूम हैं। आप लोगों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, कहीं इसका फायदा वे लोग उठा ना ले, इस बात का ध्यान आप ही को रखना है। साथ ही साथ अपने काम से काम रखें, बेवजह किसी से अपना व्यवहार खराब न करे, पीठ पीछे धोखा मिलने की संभावना है। राधे राधे जल्दी कमेंट में लिख दी अगर राशिफल अच्छा लगा हो। जातकों के लिए यह सप्ताह जीवन में नए अवसर लेकर आने वाला है। इस सप्ताह आपको घर और बाहर दोनों जगह स्वजनों और शुभचिंतकों का सहयोग और समर्थन मिलेगा। आपके सभी काम समय से पूरे होंगे और रोग शोक चिंताएं दूर होंगी। यदि आप बेरोजगार हैं तो आपको मनचाही नौकरी या रोजगार हासिल होगा। व्यवसाय से जुड़े लोग अपने काम का विस्तार या फिर किसी नए काम में भी हाथ आजमा सकते हैं। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपेक्षा से अधिक लाभ की प्राप्ति होगी। बाजार में आपकी साख बढ़ेगी। नौकरी पेशा लोगों के अधिकारी उनके कामकाज से प्रसन्न रहेंगे। सप्ताह के मध्य में किसी व्यक्ति विशेष से पुरस्कार या उपहार की प्राप्ति हो सकती है। इस दौरान किसी प्रिय व्यक्ति के घर में आने से खुशियों का माहौल रहेगा। मांगलिक कार्यों में शामिल होने का अवसर प्राप्त होगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में लंबी या छोटी दूरी की यात्राओं के योग बनेंगे। यात्रा सुखद और मनोरंजक साबित होगी। यदि आप अविवाहित हैं तो इस सप्ताह आप किसी रिश्ते में बंध सकते हैं। छोटी मोटी दिक्कतों को इग्नोर कर दें तो यह सप्ताह आपकी सेहत के लिए सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी। लव पार्टनर के साथ अच्छी ट्यूनिंग बनी रहेगी। परिवार में भाई बहनों के साथ भी प्रेम सद्भाव बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच प्रेम और विश्वास बना रहेगा। सप्ताह अपने कार्य क्षेत्र में अपने विरोधियों से खूब सतर्क रहें, अन्यथा वे आपका काम बिगाड़ने के साथ आपकी छवि को खासा नुकसान पहुंचा सकते हैं। घर परिवार में स्वजनों के साथ किसी बात को लेकर गलतफहमी पैदा हो सकती है, जिसके कारण अपनों के साथ दूरियां बढ़ेंगी। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपनी वाणी और व्यवहार पर बहुत ज्यादा नियंत्रण रखने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि इससे न सिर्फ आपके रिश्ते बल्कि आपके बने बनाए काम भी बिगड़ सकते हैं। यदि आप इन दिनों भूमि भवन से जुड़े विवाद का सामना कर रहे हैं तो इससे जुड़ा कोई भी निर्णय असमंजस में न लें और किसी भी कागज पर बगैर पढ़े हस्ताक्षर न करें। इस सप्ताह किसी तीसरे व्यक्ति की अनावश्यक दखलंदाजी के कारण आपकी लव लाइफ में दिक्कतें पैदा हो सकती हैं। जीवन साथी की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा।
यह सप्ताह आपाधापी या फिर कहें ज्यादा भाग दौड़ वाला रहने वाला है। इस सप्ताह आपको छोटे से छोटे काम के लिए अधिक भाग दौड़ या फिर कहें मेहनत करनी पड़ सकती है। जरूरत के समय अपनों की मदद मिल न पाने के कारण आपका मन थोड़ा खिन्न रह सकता है। सप्ताह की शुरुआत में मौसमी अथवा कोई पुरानी बीमारी के उभरने के कारण भी आपको शारीरिक या फिर कहें मानसिक परेशानी झेलनी पड़ सकती है। इस दौरान घर की मरम्मत अथवा किसी बड़ी चीज की खरीदारी करने पर आपका बजट गड़बड़ा सकता है। इस सप्ताह इस बात का खूब ख्याल रखना होगा। इस सप्ताह असमंजस या जल्दबाजी में कोई भी कार्य न करें, अन्यथा आपको फायदे की जगह खासा नुकसान झेलना पड़ सकता है। किसी के बहकावे में आकर कोई भी बड़ा कदम न उठाएं और किसी भी कागज पर सोच समझकर ही साइन करें। इस सप्ताह कामकाजी महिलाओं को कार्यक्षेत्र और घर परिवार के बीच तालमेल बिठाने में थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। सप्ताह के मध्य में भौतिक सुख सुविधा से जुड़ी चीज का क्रय करने पर आपका बजट गड़बड़ा सकता है। हालांकि इस बीच विभिन्न स्रोतों से धन का आगमन भी बना रहेगा, लेकिन आय के मुकाबले खर्च की अधिकता रहेगी। इस दौरान अचानक से मित्र या परिवार के सदस्यों के साथ पर्यटन पिकनिक का प्रोग्राम बन सकता है। घर में धार्मिक मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। यदि आप अब तक सिंगल थे तो आपका विवाह तय हो सकता है या फिर आपकी लाइफ में किसी प्रिय व्यक्ति की एंट्री हो सकती है। वहीं पहले से चले आ रहे प्रेम संबंध प्रगाढ़ होंगे। लव पार्टनर की तरफ से कोई सुखद समाचार मिल सकता है। परिजन आपके प्रेम संबंध को स्वीकार कर सकते हैं। व्यवसाय से जुड़े लोग सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी नई कार्य योजना पर काम कर सकते हैं। पार्टनरशिप में काम करने वाले लोगों के लिए यह समय बेहद शुभ रहने वाला है। धन लाभ होगा, संचित धन में वृद्धि होगी। इस सप्ताह अपने खान पान, दिनचर्या, सेहत और संबंध का खूब ख्याल रखने की जरूरत रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में आप किसी पेट से संबंधित कोई रोग या कष्ट आपकी परेशानी का कारण बन सकता है। इस दौरान कोई पुराना रोग उभर सकता है, जिसके चलते आपका कामकाज प्रभावित हो सकता है। सेहत से संबंधित किसी भी समस्या को इग्नोर करने पर आपको अस्पताल के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। सप्ताह का पूर्वार्ध न सिर्फ सेहत बल्कि संबंध की दृष्टि से अशुभ है। इस दौरान किसी प्रिय व्यक्ति के साथ वाद विवाद हो सकता है, जिसके चलते आपका मन थोड़ा खिन्न रहेगा। कार्यक्षेत्र में भी सीनियर और जूनियर से अपेक्षाकृत सहयोग नहीं मिल पाएगा। यदि आप प्रमोशन या फिर नौकरी में बदलाव के लिए प्रयासरत हैं तो आपको इसके लिए अभी और इंतजार करना पड़ेगा। कमीशन और कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वालों के लिए यह सप्ताह चुनौतीपूर्ण रहने वाला है। समय पर टारगेट को पूरा करने के लिए आपको अतिरिक्त परिश्रम और प्रयास करना होगा। एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जुड़े लोगों के लिए सप्ताह का उत्तरार्ध शुभ रहने वाला है।
इस दौरान उन्हें कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। इस दौरान संतान से जुड़ी कोई चिंता आपकी परेशानी का कारण बनेगी। प्रेम संबंध में कुछ एक अड़चनें आ सकती हैं। किसी बात को लेकर लव पार्टनर के साथ गलतफहमी पैदा हो सकती है। विवाहित लोगों की ससुराल पक्ष से अनबन हो सकती है। दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाने के लिए जीवन।